जयराम जी की दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, प्रभु से ये कामना है। सभी बड़ों के चरणों में प्रणाम और छोटों को ढेर सारा प्यार। आज मैं फिर एक बहुत ही अच्छा मुहूर्त लेकर उपस्थित हुआ हूँ और आज का हमारा मुहूर्त है नामकरण संस्कार। अगर नामकरण संस्कार आपका सही समय पे हो, बच्चे का शुभ समय पे हो, तो वो नाम आपके बच्चे को बहुत अच्छा फलता है, आपके बच्चे को तरक्की दिलाता है, उसे निरोगी काया दिलाता है और सफलता दिलाता है। इसलिए विशेष बात का ध्यान रखें कि 16 संस्कारों में नामकरण संस्कार भी बहुत ही जरूरी है। इसलिए मैं आज आपको बता रहा हूं कि किस समय आप करें अपने बच्चे का नामकरण संस्कार 2022 में, ताकि हो सके उसे लाभ। तो आरंभ करेंगे 2022 में नामकरण संस्कार जुलाई से। जुलाई में अगर आप नामकरण संस्कार करना चाहते हो तो आपके शुभ समय है दिनांक एक, छः, आठ, ग्यारह, पंद्रह, अठारह, बीस, पच्चीस और उनतीस। जुलाई के बाद अगर आप अगस्त माह में अपने नामकरण संस्कार करना चाहते हो बच्चे के, तो उनका शुभ समय है दिनांक तीन, चार, दस, बारह, सत्रह, बाईस, पच्चीस, उनतीस और इकतीस। अगस्त के बाद अगर आप सितंबर माह में अपने बच्चे का नामकरण संस्कार करना चाहते हो तो उसके शुभ समय है दिनांक एक, सात, आठ, बारह, सोलह और छब्बीस। इसके अलावा तीस को भी आप नामकरण संस्कार कर सकते हो। अक्टूबर माह में अगर आप नामकरण संस्कार करना चाहते हो तो उसके अति शुभ समय है दिनांक पांच, छह, सात, दस, चौदह, सत्रह, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और इकतीस। अगर आप नामकरण संस्कार नवंबर माह में करना चाहते हो तो उसके शुभ समय है दिनांक तीन, दस, ग्यारह, चौदह, इक्कीस, चौबीस, अट्ठाईस और तीस। इसके अलावा अगर दिसंबर माह में आप नामकरण संस्कार करना चाहते हो अपने बच्चे का, जो कि वर्ष का अंतिम महीना है, तो उसके जो शुभ समय रहेंगे वो है दिनांक दो, आठ, नौ, उन्नीस, इक्कीस, अट्ठाईस और उनतीस। मेरी गणनाओं के अनुसार यही सबसे उत्तम समय है। इस पर आप अपने बच्चे का नामकरण संस्कार करें और उचित लाभ उठाएं। जय राम जी की, जय श्री राम।